आप लोग अपनी स्क्रीन के सामने एक पिक्चर देख रहे होंगे और आप सभी जानते हैं कि बिहार से संबंध है इनका और भारत की राजनीति में काफ़ी बड़े नेता माने जाते हैं और ईमानदार छवि वाले नेता माने जाते हैं। और जैसा कि आपको पहले भी बताता रहा हूं कि देखिए नीतीश कुमार क्या सोचते हैं, क्या करते हैं और क्या कर सकते हैं, इसके बारे में कोई नहीं सोच सकता है। आप देखिए इनकी पार्टी की सीटें कितनी भी रही हो, लेकिन सीएम का पद, मुख्यमंत्री का पद इन्हीं के पास रहता है। और इनकी राजनीति देखकर मुझे वो आप देख बचपन का खेल आप लोगों ने देखा होगा, बैट बॉल जिसके पास होती थी सबसे पहले बैटिंग वही करता था। तो इनका भी कभी-कभी यही लगता है कि बिहार की जो राजनीति में बैट बॉल है ना, वो नीतीश कुमार के पास ही है। और ये सभी आप सोचिए कि जब इंदिरा गांधी ने राष्ट्रीय आपातकाल लगाया था 1975 से 77 के बीच, उसके बाद आप देखिए कि आपके जेपी नारायण साहब आए, जयप्रकाश नारायण ने एक आंदोलन चलाया, जेपी नारायण आंदोलन, जेपी आंदोलन, उसी से निकले हुए सभी नेता हैं। लालू प्रसाद यादव हैं, फिर चाहे आप देखिए नीतीश कुमार हों आपके। और अभी वर्तमान में आप देखिए कि उस समय की उस समाजवादी राजनीति से निकले अधिकतर नेता रिटायर्ड हो चुके हैं, या तो कुछ लोग, कुछ नेता हमारे बीच अब नहीं हैं, लेकिन उन सब में अभी भी आप देखिए कि नीतीश कुमार सक्रिय बने हुए हैं। तो आज हम लोग इनके बारे में विस्तार से बात करेंगे। और ये मुझे लगता है कि इन्होंने अपनी पार्टी के लिए एक कदम लिया है, क्योंकि आप सभी जान रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी की जो छवि बन चुकी है कि जिस जिससे भी उसका गठबंधन रहता है, उसका जो भी सहयोगी दल रहता है, उसी को ख़त्म कर देती है। और ये आपने देखा है कि आपका पंजाब चले जाइए, आप लोग उत्तर प्रदेश चले जाइए, आप लोग कहाँ चले जाइए, आप हाल ही में महाराष्ट्र चले जाइए, कर्नाटक चले जाइए आप लोग, ठीक है। तो ये नीतीश कुमार के बारे में हम लोग बात करने वाले हैं। देखिए नीतीश कुमार की पत्नी, आप देखिए इनका अंतिम समय, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि अब हमारे बीच इनकी पत्नी नहीं रही हैं। और ये आप देखिए इनकी पत्नी है और ये नीतीश कुमार है। ये आप देखिए अभी जिनके साथ गठबंधन हुआ है, तेजस्वी यादव आरजेडी के प्रमुख हैं एक तरह से आप सोचिए। बिहार में आप देखिए पहले विपक्ष के नेता थे, इन्हीं के साथ इन्होंने सरकार बनाई है अब, और बीजेपी के साथ गठबंधन तोड़ दिया। और इससे पहले पिछली बार भी आप देखिए इन्होंने जब गठबंधन तोड़ा था ना बीजेपी से, तो प्रधानमंत्री मोदी को लेकर गठबंधन तोड़ा था, और उसके बाद इन्होंने दोबारा बीजेपी में शामिल हो गए थे, गठबंधन कर लिया था।
और ये आप देखिए लालू प्रसाद यादव और नीतीश कुमार, ये आप देखिए अभी कुछ समय पहले पार्टी हुई थी उसमें दिखाई दे रहे हैं। लालू प्रसाद यादव के छोटे बेटे, ये आप देखिए तेज प्रताप बड़े याद बेटे हैं, इनकी बेटी है लालू प्रसाद यादव की, और तेज तेजस्वी यादव की ये पत्नी आपको दिखाई दे रही हैं। ये आप देखिए राबड़ी देवी हैं, आप सभी जानते होंगे, और ये नीतीश कुमार के बेटे हैं, ठीक है। और बिहार की राजनीति की बात हो रही है तो देख लीजिए बिहार की राजनीति के बारे में बता देता हूँ आपको कुछ पॉइंट। देखिए बिहार आपको दिखाई दे रहा है, इसकी राजधानी पटना है, और आप देखें कि इसकी सीमा उत्तर प्रदेश से लगती है आपकी, इसकी सीमा झारखंड हो गया, पश्चिम बंगाल हो गया, और अंतर्राष्ट्रीय सीमा इसकी आप देखेंगे नेपाल से लगती है। किससे लगती है? नेपाल से लगती है। यहाँ विधानसभा में अगर आप सीटें की देखें, कहाँ विधानसभा में आपकी कितनी सीटें हैं बिहार में? विधानसभा सीटें आप लोगों को देखने को मिलेगी यहाँ बिहार में। विधानसभा में आपकी 243 सीटें हैं। विधान परिषद भी है जिसमें आपको 75 सीटें देखने को मिलेंगी। राज्यसभा में 16 सीटें हैं और लोकसभा में 40 सीटें देखने को मिलेंगी बिहार में। कहाँ? बिहार में। अगर हम लोग नीतीश कुमार के जन्म की बात करें, नीतीश कुमार के, तो 1 मार्च 1951 को भारत के बख्तियारपुर बिहार में इनका जन्म हुआ था। इनके पिता का नाम कविराज राम लखन सिंह और माता का नाम परमेश्वरी देवी था। और नीतीश कुमार के पिता फ्रीडम फाइटर यानी कि स्वतंत्रता सेनानी और एक आयुर्वेदिक वैद्यराज भी थे। और इनके पिता इंडियन नेशनल कांग्रेस के सदस्य भी थे। और कांग्रेस की जब हम लोग बात करते हैं ना, तो आप लोगों को मालूम होना चाहिए कि इसकी स्थापना कब हुई थी, 28 दिसंबर उन्नीस सौ अट्ठाईस दिसंबर अठारह सौ पचासी में, ठीक है, सबसे पुरानी पार्टी है। लेकिन साल उन्नीस सौ बावन से उन्नीस सौ सत्तावन में जब पार्टी से चुनाव और टिकट नहीं मिला तो उन्होंने पार्टी छोड़ दी और जनता पार्टी ज्वाइन कर ली थी। पहले आप लोग जनता पार्टी देखते थे और आप देखिए कि फिर उसी का विघटन हुआ था। उसके बाद आपने देखा होगा कि ये बीजेपी, बीजेपी 1980 में बनी थी। कब बनी थी? 1980 में बनी थी। और इनकी अगर हम लोग पारिवारिक बैकग्राउंड की बात करें तो आप देखेंगे 22 फरवरी 1973 में नीतीश कुमार की शादी मंजू कुमारी सिन्हा से हुई। मंजू कुमारी पटना में एक स्कूल में टीचर थीं और अनुशासन और ईमानदारी के लिए जाने जाने वाले नीतीश कुमार की पत्नी अब इस दुनिया में नहीं है। उनकी पत्नी कभी सीएम हाउस में कदम भी नहीं रखा था। मंजू का निधन आप देखिए 2007 में इनकी डेथ हो गई थी। नीतीश कुमार का एक बेटा भी है जिनका नाम Nishant Kumar है और निशांत का जन्म आप देखेंगे 20 जुलाई 1975 में हुआ था। उन्होंने बीआईटी मेसरा से इंजीनियरिंग की पढ़ाई पूरी की है। नीतीश कुमार को किताबें पढ़ना और फिल्में देखना भी पसंद है। एक इंजीनियर हैं, आप सभी जानते हैं नीतीश कुमार।
और नीतीश कुमार की बात करें तो आप देखेंगे उन्नीस सौ बहत्तर में बिहार कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग से इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग की शिक्षा हासिल की है और लोग एनआईटी के नाम से भी जानते हैं। और इसके बाद इन्होंने बिहार राज्य इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड में नौकरी भी की है और उसके बाद कुछ समय बाद उन्होंने राजनीति में प्रवेश किया। और नीतीश कुमार राजनीतिक व्यक्ति के अलावा उन्हें एक बेहतरीन एग्रीकल्चरिस्ट और सोशल वर्कर के तौर पर भी आप लोग जानते हैं। और छात्र जीवन से ही इन्होंने राजनीति शुरू कर दी थी। पटना यूनिवर्सिटी के दिनों में जयप्रकाश नारायण की अगुवाई में हुए छात्र आंदोलन में नीतीश नीतीश कुमार का नाम पहली बार उभरा। और आप देखेंगे कि समाजवादी धारा के नीतीश कुमार 1977 में एंटी कांग्रेस आंदोलन के दौरान अपनी पहली बार जनता पार्टी की टिकट से हरनौत से चुनाव लड़ा, लेकिन इसमें इन्हें जीत का जीत नहीं सके, यानी कि हार का सामना करना पड़ा था पहली बार। फिर आप देखेंगे उन्नीस सौ पचासी में हरनौत से नीतीश कुमार ने जीत दर्ज की और पहली बार विधायक बने। और आप सभी जानते हैं कि अगर आपको विधायकी का चुनाव लड़ना होता है तो आपकी उम्र कम से कम पच्चीस पच्चीस साल होनी चाहिए। अधिकतम कोई उम्र की सीमा नहीं है, कभी भी तक आप लोग चुनाव लड़ सकते हैं। और इसमें याद रखिए इनका चुनाव डायरेक्ट जनता के द्वारा होता है, एमएलए का चुनाव। अगर आपकी 18 साल उम्र हो चुकी होगी तो आप लोग वोटर सूची में नाम जुड़ चुका होगा, आप भी वोट डालने जाते होंगे। उन्नीस सौ सतासी में नीतीश कुमार ने युवा लोक दल के अध्यक्ष का पदभार पदभार संभाला। और उन्नीस सौ नवासी में नीतीश कुमार पहली बार ये आप देखिए सांसद बने, यानी कि लोकसभा सदस्य बने। और उन्नीस सौ इक्यानवे में दोबारा दोबारा नीतीश कुमार दोबारा बाढ़ से सांसद चुने गए, यानी कि लोकसभा सदस्य बने। और आप देखिए लोकसभा सदस्य बनने के लिए आपकी उम्र कितनी, कम से कम 25 साल होनी चाहिए। इनका चुनाव अभी डायरेक्ट जनता के द्वारा होता है। और इसके नीतीश नीतीश के इसके बाद उन्नीस सौ छियानवे उन्नीस सौ अंठानवे में भी वो सांसद बने। और अटल बिहारी वाजपेयी सरकार में उन्नीस सौ अंठानवे में नीतीश कुमार को केंद्रीय रेल मंत्री भी बनाया गया। हालांकि किशनगंज के पास हुए भीषण रेल दुर्घटना के बाद उन्होंने अपने पद से इस्तीफा दे दिया था। और इसीलिए आप देखिए उनकी एक छवि ईमानदारी देखी जाती है, अभी तक उन पर कोई भ्रष्टाचार का आरोप भी नहीं लगा है। उन्नीस सौ निन्यानवे में नीतीश कुमार पांचवी बार सांसद का चुनाव जीते। इस बार उन्हें केंद्र सरकार में कृषि मंत्री बनाया गया। दो हज़ार छह, दो हज़ार चार में छठी और आखिरी बार नीतीश कुमार सांसद बने। तो आप देखिए एक मजे हुए खिलाड़ी हैं। अगर हम लोग मुख्यमंत्री के तौर पर बात करें इनके, तो बिहार के राज्यपाल फागू चौहान ने आ, यानी कि आप देखिए 2020 में इन्हें शपथ दिलाई हुई थी और जब चुनाव हुए थे बीजेपी के साथ इन्होंने गठबंधन किया हुआ था। और अब इस्तीफा देकर अगर आप देखिए मुख्यमंत्री बनेंगे तो सातवीं बार हो गए। और इस पूरे सिलसिले में आप देखें तो तीन मार्च 2000 सन 2000 को बिहार के मुख्यमंत्री बने थे, लेकिन बहुमत नहीं होने के कारण सात दिन बाद ही उन्हें 10 मार्च को इस्तीफा देना पड़ा था। पहली बार सन 2000 में ये मुख्यमंत्री बनते हैं। दूसरी बार नीतीश कुमार ने 2005 में बीजेपी के साथ सरकार बनाई और 24 नवंबर 2005 को उन्होंने बिहार के मुख्यमंत्री पद की शपथ ली और अपना कार्यकाल पूरा करते हुए चौबीस नवंबर 2010 तक वो मुख्यमंत्री रहे। तीसरी बार नीतीश कुमार ने आप देखिए 26 नवंबर 2010 को मुख्यमंत्री बने और इन चुनाव में एनडीए ने प्रचंड बहुमत हासिल किया और 243 में से आप देखिए 206 सीटें जीत हासिल की थी। चौथी बार नीतीश कुमार मुख्यमंत्री बनने का वाक्य बेहद नाटकीय है। 2014 में बीजेपी से अलग होकर राजद के साथ उन्होंने सरकार बनाई। लोकसभा चुनाव में उनका खराब प्रदर्शन रहने के बाद उन्होंने इस्तीफा दे दिया था और जीतन राम मांझी को सीएम बनाया था, लेकिन कुछ गलत फहमियों के कारण उन्हें हटा दिया गया था। और इसके बाद आप देखेंगे 15 फरवरी 2015 को नीतीश कुमार ने सीएम पद की शपथ ली थी और 19 नवंबर 2015 तक अपने इस पद पर आप देखेंगे वो बने रहे। और पांचवी बार आप देखिए नीतीश कुमार ने राजद के साथ चुनाव लड़े और जीत हासिल की, 2015 की बात है। और चुनाव जीत के बाद 20 नवंबर 2015 को उन्होंने पांचवी बार मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली थी। फिर आप देखेंगे छठी बार नीतीश कुमार के मुख्यमंत्री बनने का भी घटनाक्रम और कार्यकाल अब तक का सबसे नाटकीय घटनाक्रम है। आरजेडी की यानी कि लालू प्रसाद यादव के साथ थे, लेकिन कुछ उनके मतभेद हुए और 26 जुलाई 2017 को उन्होंने अपने मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा दे दिया था और 27 जुलाई 2017 को उन्होंने बीजेपी के साथ मिलकर छठी बार मुख्यमंत्री पद की शपथ ली थी। यानी कि आप देखिए पहले से ही तय कर लेते हैं और अभी भी आप देखिए कि टाइम नहीं हुआ, आज इस्तीफा दिया तुरंत आप देखिए अपना बहुमत साबित करने की बात कर दी। तो बड़े खिलाड़ी हैं, चाणक्य भी कहते हैं कई लोग इन्हें राजनीति का। सातवीं बार नीतीश कुमार ने 16 नवंबर 2020 को सातवीं बार मुख्यमंत्री की शपथ ली और इन चुनाव में जेडीयू पहली बार बीजेपी से कम सीटें जीती, लेकिन मुख्यमंत्री पद का नीतीश कुमार ही काबिज हैं। और 2020 में बीजेपी के साथ गठबंधन तोड़ दिया 22 में और महागठबंधन के समर्थन से बिहार के मुख्यमंत्री फिर से बन गए वो। और सीएम सीएम नीतीश कुमार के कुछ फैसले भी काफ़ी ऐतिहासिक हैं और चर्चा में भी रहे हैं। सबसे पहले तो नीतीश कुमार ने पंचायत चुनाव में जो महिलाओं को 50 परसेंट फीसदी आरक्षण दिया है वो काफ़ी चर्चा में रहा है। और आप देखिए, आप सभी जानते हैं कि हमारे देश में महिलाओं की स्थिति आधी आबादी है, तो उन्हें आधी आबादी के हिसाब से आप देखिए उनका प्रतिनिधित्व भी होना चाहिए ना। आप सभी जानते हैं कि महिलाओं की जो समस्याएँ हैं उनका निवारण किस तरह से हो सकता है, वही समझ सकती हैं बेहतर। और बिहार ऐसा करने वाला पूरे देश में पहला राज्य था और इस कदम को बेहतर बेहद क्रांतिकारी माना गया और इसमें इसने महिलाओं की राजनीति में एंट्री आसान कर दी। और इसी तरह नीतीश कुमार ने पूरे बिहार में शराबबंदी की घोषणा कर दी और इसे उन्होंने महिलाओं की मांग पर ही लागू किया था। और नीतीश कुमार के इस कदम को महिलाओं ने भारी मतदान करके सही भी साबित किया है। और आप देखिए कई राज्यों में आप बात करके देखिए शराबबंदी की, वो तुरंत मना कर देते हैं क्योंकि सबसे ज़्यादा आय होती है इससे। तो इस तरह का फैसला उठाना बड़ी हिम्मत का काम होता है। इन्हें पुरस्कार भी मिल चुके हैं। अणुव्रत सम्मान श्वेतांबर तेरा पंथ महासभा जैन संस्था द्वारा बिहार में शराबबंदी लागू करने के लिए 2017 में पुरस्कार मिला। जेपी स्मारक पुरस्कार नागपुर मानव मंदिर 2013 में। फॉरेन पॉलिसी मैगजीन के टॉप 100 वैश्विक चिंतक लोगों में सतहत्तरवें स्थान पर रहे हैं 2012 में।
एक्सएलआरआई जमशेदपुर द्वारा सर जहांगीर गांधी मेडल 2011 में मिला था। MSN Indian of the year 2010 में दिया गया। NDTV Indian of the year राजनीति में 2010 में। Forbes India person of the year 2010 में। CNN IBN Indian of the year award राजनीति में 2010 में। NDTV India of the year राजनीति में 2009 में। Economics Time business reformer of the year 2009 में। पोलियो उन्मूलन चैंपियनशिप अवार्ड 2009 में रोटरी इंटरनेशनल द्वारा। CNN IBN great Indian of the year award राजनीति में 2018 में 2008 में इन्हें दिया गया। अब आप देखिए, स्वाभाविक सी बात होती है, किसी पद पर होते हैं आप लोग इस तरह तो विवादों का जुड़ना भी स्वाभाविक सी बात हो रहती है। तो इनसे जुड़े हुए कुछ विवाद हैं, इन्हें भी देख लीजिए। नरेंद्र मोदी को एनडीए के प्रधानमंत्री के उम्मीदवार के रूप में चुने जाने के बाद 2014 के आम चुनाव से पहले भाजपा के साथ अपना गठबंधन तोड़ दिया था, तो उस समय भी काफ़ी चर्चा में रहे थे। और 2015 के बिहार चुनाव में लालू प्रसाद यादव के अपने लंबे समय से विपक्षी राजद और कांग्रेस के साथ उनके गठबंधन की अत्यधिक आलोचना भी की गई थी। 2015 के बिहार चुनाव के दौरान एक तांत्रिक से मिलने का उनका एक वीडियो भी वायरल होने के बाद विवादों में आ गए थे। 2010 में अपनी आबकारी मंत्री जमशेद अशरफ को बर्खास्त करने के बाद अशरफ ने उन पर शराब पर कर चोरी कांड का आरोप लगाया था, जिससे राजस्व में 500 मिलियन रुपए का नुकसान हुआ था। बिहार के सीएम जीतन राम मांझी की नियुक्ति और बर्खास्तगी से भी खूब बवाल मचा था। और राजद और कांग्रेस के साथ गठबंधन तोड़ दिया और 24 घंटे में भाजपा और एनडीए के समर्थन से बिहार में सरकार जब बनाई थी 2017 में, उस समय भी आप देखिए चर्चा में बने हैं और आज भी चर्चा में बने हुए हैं। और मुझे नहीं लगता है देखिए नीतीश कुमार ने कोई गलत कदम उठाया है, क्योंकि अगर आप देखिए कोई भी अपनी पार्टी के बारे में इतना सोचता तो वो भी यही करता, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि जिस तरह से बीजेपी काम कर रही है और वो चिंता करना उनका स्वाभाविक सी बात रहती है, क्योंकि नीतीश कुमार हों या बाकी उद्धव ठाकरे का क्या हाल हुआ आप सभी जानते हैं। और यहाँ भी आप देखिए कि 2020 में नीतीश कुमार के साथ क्या खेला खेला गया है। ये राजनीति में अगर कोई थोड़ी भी दिलचस्पी रखता होगा वो समझता होगा कि आप देखिए इनकी किस तरह से सीटें घटी, इनके विरोध में आप देखिए किस तरह से किसी को उतारा गया, उसके बाद नुकसान तो इन्हीं की पार्टी को हुआ ना। और उसके बाद एक आरसीपी सिंह आए, उसके बाद उन्होंने भी आप देखिए इन्हें नुकसान पहुंचाया। खैर आगे क्या इनका सफ़र रहता है आने वाला वक्त ही बताएगा। और इसके लिए सबसे अच्छी बात रहती है कि आप लोग एक न्यूज़पेपर पढ़ते रहा करिएगा और जानते रहा करिएगा। हमारे देश के नेता हैं तो मुझे लगता है जानना चाहिए। और भी किसी के बारे में आपकी जानने की दिलचस्पी है तो आप लोग नीचे लिख सकते हैं, उस पर भी हम लोग बात कर लेंगे, ठीक है।